नमो नारायन मित्रों आज के वीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि करकरासी वालों का आज का दिन यणी की 8 जुलाई 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या बदलाब होगा क्या-क्या पडिवर्तन होगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप सुने इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है तो आप इसे भी देखें, सुने और आज माने का प्रयास करें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके सुवास्त के बारे में मित्रों सुवास्त के दृष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए शामान से बहुत ज्यादा नीचे है आप में से जो भी लोग नसा पान करते हों, धुम्र पान करते हों, सराव का सेबन करते हों तो आज के दिन आप ये सब बिल्कुल भी न करें अन्य था आपका सुवास्त आपका शाथ नहीं देगा वैसे अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कौन से आपका शम है, अच्छा रहने वाला है आज के दिन आप बिना किसी की मदद के अपने दम पे पैसा कमाने में सक्छम है अगर आप ऐसा करना चाहते हैं, ऐसा करने का मन अगर आपका हो रहा है तो आज के दिन आप प्रियास अवश्य करें आपका भाग्या आपका शाथ देगा इसके बाद है आपका पाडिवारिक जीबन मित्रों पाडिवारिक जीबन के दृष्टी कौन से आपका समय सामाननी है आज के दिन अपने घर पडिवार में शभी लोगों के शाथ अपने शंबंध को आप अच्छा बिहितर और मजबूत करने का प्रयास करें क्योंकि हो सकता है आज से पहले आपके घर पडिवार में किसी व्यक्ती के शाथ आपका शंबंध कमजोर हो गया होगा इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध तो प्रेम शंबंध के दृष्टी कोन से आपका समय अच्छा रहने वाला है आज के दिन आपका प्रेम शम्बंध बहुत जयादा रोमान्चक होगा और इसी वजह से आपके प्रेम शम्बंध में कहीं कोई शमस्या कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगी इसके बाद है आपका कामकाज मित्रों कामकाज के दृष्टी कौन से आपका समय शमान्च है आज के दिन अपने कामकाज में अपने काड़े च्छतर में आप जो भी काम करें उस काम को बहुत ही जयादा मन से पूरे एकागरता के शाथ करने का प्रयास करें क्योंकि अपने कामकाज में अगर आप लापडवाही करते हो तो यह आपके आने वाले वक्त के लिए अच्छा नहीं रहेगा इस बात को आप याद रखें आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है चार यनी की फोर आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है के सरिया और पीला इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बहतर और शांदार होगा मित्रों उपाई बहुत ही ज्यादा शामान है आज के दिन आप हनुमान जी की पूजा करें और हनुमान चालीसा का पाठ करें आपका शमय सांदार हो जाएगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को आप हर जगह से एर कर दें धन्यवाद